नमस्कार मित्रों मैं हूँ मनोज वर्मा आज हम बात करेंगे मालव्य राजियों की यदी किसी कुणली में लगन अत्वा चंद्रमा से शुक्र देव केंद्र भाव एक चार साथ वे दस दस्वें भाव में इन भाव में यदी अपने सव राशी में हूँ या अपने उच्च की राशी में यानि कि विर्शव तुला या मीन राशी में हूँ तो ऐसी कुणली में मालव्य राजियों बनता है मालव्य राजियों वाला जातक सुन्दर होता है तथा इस योग वले जातक पर लक्ष्मी मा की विशेश अनुकंपा होती है धन्दुलत, सुक वैभव, गाड़ी, बंगला, नोकर, चाकर, आधी, सभी सुईधाएं मुएया होती है लेकिन अगर शुक्र देव इन भावों में पाप संगत या यूती में हो तो ये योग भंग हो जाता है शुक्र योग कारक ने होकर दोश कारक बन जाता है